प्रभु, हम यह भी नहीं जानते कि आप कहाँ जा रहे हैं, तो वहाँ का मार्ग कैसे जान सकते हैं? संत योहन का सुसमाचार अध्याय चौदह पद संख्या पाँच। आज का शुभ संदेश। हे प्रभु, मैं सदा ही तेरी कृपा का गीत गाता रहूँगा। हे प्रभु, मैं सदा ही तेरी कृपा का गीत गाता रहूँगा। मेरे प्यारे विश्वासियों, प्रभु यीशु मसीह आज का सुसमाचार में अपने शिष्यों से एक नया संबंध जोड़ते हैं। वह कहते हैं, तुम्हारे जी घबराए नहीं, लेकिन उस प्रभु पर, उस ईश्वर पर विश्वास करो और साथ ही साथ मुझमें विश्वास करो कि मैं वो इंसान हूँ, वो शब्द हूँ जो ईश्वर के साथ था, मनुष्य बनकर संसार में आया। और वो कहते हैं, मैं पिता के पास जा रहा हूँ आप सबको निवास स्थान तैयार करने के लिए, और वहाँ जाने के बाद ही मैं आप सबको वहाँ ले जाऊँगा। देखिएगा एक संबंध किस प्रकार प्रभु यीशु अपने शिष्यों को सांत्वना देने के लिए कोशिश करते, क्योंकि प्रभु को पता था कुछ दिनों के बाद उनकी मृत्यु होगी, उन्हें दुख झेलना पड़ता है। और यह भी पता था उनकी मृत्यु और पुनरुत्थान के वजह से ही शिष्यों को और हम सबको मुक्ति मिलेगी। इसलिए प्रभु उनको सांत्वना देते हैं। शिष्यों का दिमाग भी देखेगा, शायद वो उस प्रभु को समझने में उतना आतुर नहीं थे, प्रभु को नहीं समझ पाए थे। थॉमस कहते हैं, प्रभु हमें पता नहीं आप कहाँ जा रहे हैं और वहाँ का मार्ग कैसे पता करेंगे। प्रभु स्वयं कहते हैं सुसमाचार में आगे, मार्ग, सत्य और जीवन में हो। जी हाँ मेरे प्यारे भाई तथा बहनों, प्रभु ही हमारे मार्ग है, प्रभु हमारे सत्य है और हमारे जीवन वही है। केवल हमें उसको पहचानना है। शिष्य लोग पहचान नहीं पाए, लेकिन प्रभु के मृत्यु और पुनरुत्थान के बाद वही शिष्य लोग दूसरों को समझाने, समझाते हैं, प्रभु मार्ग है, प्रभु सत्य है, प्रभु जीवन है। क्यों? उन्होंने प्रभु को साक्षात अनुभव किया। पुनर्जू, पुनरुत्थान प्रभु को उन्होंने देखा, परखा और अपनाया। आज मुझे जब साक्षात रूप में प्रभु को नहीं देख सकता हूं, वचन मेरे सामने है, यूखरिस्त हर इतवार को है, प्रार्थनाएं मेरे साथ हैं और अन्य बहुत सारे कलीसिया के द्वारा अच्छे कार्य करने के लिए आध्यात्मिक कार्यक्रम रखा जाता है। क्या मैं उस प्रभु में विश्वास करने के लिए कोशिश करता हूं? क्या प्रभु मेरा मार्ग है? क्या प्रभु मेरा सत्य है? क्या प्रभु मेरा जीवन है? आइए आज इन्हीं प्रश्नों को पूछें, मैं किस प्रकार अपने जीवन को प्रभु को समर्पित कर सकता हूं? आमीन।